जय हिंद। STUDY basera के धमाकेदार सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग KBC से रिलेटेड और कोई किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड, आरआरबी से रिलेटेड, ग्रुप डी, किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड कितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, सभी का हम लोग अभ्यास करेंगे। और सेशन अगर पसंद आता है, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर भी करते चलिएगा। सेशन अगर पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का जो पहला प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाला है। तो सबसे पहला प्रश्न है, इसको ध्यान दीजिएगा और ध्यान रखिएगा भी। तो सबसे पहले I S O nine double zero one प्रमाण पत्र किस रेलगाड़ी को मिला था? Which train was the first to get the I S O nine double zero one certificate? तो ऑप्शन ए है Fairy Queen, option B Bhopal Express, option C Vivek Express, option D Tejas Express. तो इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी यानी कि भोपाल एक्सप्रेस। भोपाल एक्सप्रेस को I S O nine double zero प्रमाण पत्र मिला था, सबसे पहले भारत में इस ट्रेन को मिला था। उसके बाद हम समझ लेते हैं कि I S O nine double zero क्या होता है, I S O nine double zero प्रमाण पत्र क्या होता है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो I S O का फुल फॉर्म होता है, I S O का फुल फॉर्म होता है Indian sorry International Organisation for Standardization. International Organisation for Standardization Hindi में होता है अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन। I S O की स्थापना तेईस फरवरी, तेईस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस, तेईस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में नाइनटीन फोर्टी सेवन में हुई थी। नाइनटीन फोर्टी सेवन में इसकी स्थापना हुई थी। और इसकी जो स्थापना हुई थी, इसका जो मुख्यालय है, इसका मुख्यालय है जेनेवा में, स्विट्जरलैंड जेनेवा में इसका मुख्यालय है। और I S O का काम क्या है, ये सर्टिफिकेट क्यों जारी करता है, किस तरह का सर्टिफिकेट जारी करता है, तो इसका काम है गुणवत्ता और शुद्धता की जांच करना। तो ट्रेन की किस तरह से जांच करेगा, ट्रेन की वो जांच करता है कि ट्रेन जो है भोपाल एक्सप्रेस, जिसको कि I S O प्रमाण पत्र मिला हुआ है, तो उसकी जांच करता है कि ट्रेन टाइम से चल रही है, इसकी साफ सफाई सही है, इसके ट्रेन के अंदर की जो साफ सफाई सही है, इसमें जो स्टाफ्स हैं, सिक्योरिटी जो है, सुरक्षा की व्यवस्था बहुत अच्छी तरह से, सब कुछ जो भी मानक स्तर सही है, तो अब इसे I S O प्रमाण पत्र मिलता है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? बहुत ही धमाकेदार क्वेश्चन है, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, सभी के ध्यान में रहता है पर ध्यान से आंसर जो है ध्यान से निकल जाता है। तो ऑप्शन है, option A Surat, option B Murshidabad, option C Ahmedabad, option D Kanpur. तो इसका आंसर हो जाएगा, अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए।
चलिए ठीक है, देखता हूँ अब इसका आंसर हम लोग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अहमदाबाद। भारत का मैनचेस्टर हम लोग कहते हैं अहमदाबाद को। और मुर्शिदाबाद जो कि ऑप्शन बी में आप लोग देख रहे हैं मुर्शिदाबाद, तो मुर्शिदाबाद को कहते हैं पूर्वी भारत का मैनचेस्टर, पूर्वी भारत का मैनचेस्टर। ध्यान दीजिएगा, मैं कह रहा हूँ पूर्वी भारत, ठीक है, पूर्वी भारत का मैनचेस्टर कहते हैं मुर्शिदाबाद को, जो कि वेस्ट बंगाल का एक शहर है। और कानपुर, कानपुर को क्या कहते हैं? तो कानपुर को कहते हैं उत्तरी भारत का मैनचेस्टर, ठीक है, कानपुर को कहते हैं हम लोग उत्तरी भारत का मैनचेस्टर। और ओरिजिनल मैनचेस्टर कहाँ है ये भी ध्यान में रखना है। तो मैनचेस्टर लोग क्यों कहते हैं? तो मैनचेस्टर जो है इंग्लैंड का एक शहर है जहाँ की कपड़े का उत्पादन बहुत ही ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ होता है। तो इसलिए इस सब जो जगह है भारत में सबसे ज़्यादा कपड़े का उत्पादन अहमदाबाद में होता है, इसलिए अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहते हैं। उसी तरह पूर्वी भारत में मुर्शिदाबाद में होता है, उत्तर भारत में कानपुर में कपड़े का उत्पादन ज़्यादा होता है, इसलिए कानपुर को कहते हैं। इस तरह आप आशा करता हूँ आप लोग यहाँ समझ गए होंगे। अगर सेशन पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का पेरिस, भारत का पेरिस किसे कहते हैं? तो भारत का पेरिस किसे कहते हैं? इसका ऑप्शन हो जाएगा Jaipur, option B Kashmir, option C Bengaluru, option D Mussoorie. तो इसका आंसर हो जाएगा भारत का पेरिस हम लोग कहते हैं जयपुर को, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा। भारत का पेरिस हम लोग कहते हैं जयपुर को। और कश्मीर को क्या कहते हैं? तो भारत का स्विट्जरलैंड कहते हैं कश्मीर को, भारत का स्विट्जरलैंड कश्मीर को कहते हैं। और बेंगलुरु को क्या कहते हैं? सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन वैली हम लोग कहते हैं बेंगलुरु को। और मसूरी को क्या कहते हैं? तो मसूरी को, मसूरी को कहते हैं पर्वतों की रानी, मसूरी को कहते हैं पर्वतों की रानी, पर्वतों की रानी कहते हैं हम लोग मसूरी को। यहाँ तक क्लियर है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है अहमदाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? अहमदाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? Option A Narmada, option B Sabarmati, option C Vishwamitri, option D Bhima. तो इसका आंसर हो जाएगा अहमदाबाद, जो कि साबरमती नदी के किनारे स्थित है। अहमदाबाद साबरमती नदी के किनारे स्थित है। चलिए बाकी जो ऑप्शन बचा हुआ उसके बारे में हम देख, देख लेते हैं। तो नर्मदा नदी के किनारे स्थित है जबलपुर शहर, मध्य प्रदेश का जबलपुर शहर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। और विश्वामित्री, विश्वामित्री भी एक नदी का ही नाम है, तो विश्वामित्री नदी के किनारे स्थित है वडोदरा शहर, गुजरात का वडोदरा, वडोदरा शहर विश्वामित्री नदी के किनारे स्थित है वडोदरा।
तो विश्वामित्री नदी किनारे हम लोग का शहर स्थित है, वडोदरा शहर, गुजरात का वडोदरा शहर। ऑप्शन डी में भीमा, तो भीमा नदी के किनारे है पत्थरपुर, पत्थरपुर शहर भीमा नदी के किनारे स्थित है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? ऑप्शन है, ऑप्शन ए नालंदा विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी तक्षशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी हार्वर्ड विश्वविद्यालय। तो इसका आंसर हो जाएगा विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय ऑप्शन बी है तक्षशिला विश्वविद्यालय। विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय, जो कि अभी जो वर्तमान पाकिस्तान है उस क्षेत्र में हुआ कर, जब अखंड भारत था उस समय पाकिस्तान वाले क्षेत्र में यह तक्षशिला विश्वविद्यालय हुआ करता था, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय। ऑप्शन ए में है नालंदा विश्वविद्यालय, तो ये नालंदा में स्थित है, बिहार के नालंदा में स्थित था और इसकी स्थापना की थी गुप्त वंश के राजा कुमार गुप्त प्रथम ने। इसकी स्थापना की थी गुप्त वंश के राजा कुमार गुप्त प्रथम में प्रथम ने। और कुमार गुप्त कब राजा बने थे? जो चंद्रगुप्त द्वितीय है, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसे कि विक्रमादित्य के नाम से भी हम लोग जानते हैं, और इसी के बाद जो राजा बने थे, इसकी मृत्यु के बाद, चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु के बाद कुमार गुप्त प्रथम राजा बने थे और इसने ही नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। और ऑप्शन सी में है विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तो इसकी स्थापना की थी पाल वंश, पाल वंश के राजा धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। पाल वंश जिसकी राजधानी बिहार का मुंगेर थी, मुंगेर जो शहर है बिहार का, वहाँ पाल वंश की राजधानी थी और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के राजा धर्मपाल ने की थी। धर्मपाल, धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। आशा करता हूँ यहाँ तक आप लोगों को क्लियर है। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।